ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको एकादशी का महा उपाय बताने वाला हूँ। एकादशी के दिन जो व्यक्ति ये उपाय करते हैं, उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। आपके पुत्र प्राप्ति के योग नहीं बन पा रहे हैं, धन प्राप्ति के योग नहीं बन पा रहे हैं, प्रत्येक कार्य में रुकावट आती है, तो आपको एकादशी के दिन तुलसी पत्र और एक लोटा जल का यह उपाय जरूर करना है। शरीर में कोई रोग है तब भी आप ये उपाय कर सकते हैं। एकादशी का विशेष महत्व है शास्त्रों में। साथ ही स्वयं भगवान श्री कृष्ण भी कहते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति को एकादशी का व्रत अवश्य करना चाहिए। जो व्यक्ति एकादशी का व्रत करते हैं उनके जीवन में आ रहे सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। एकादशी के दिन पितृ पूजन करना चाहिए, इससे पितृ दोष दूर हो जाता है और पुत्र प्राप्ति के योग बन जाते हैं, धन प्राप्ति के योग बन जाते हैं। पितरों के नाम से तर्पण करें। उसके बाद में तुलसी माता की पूजा करें। भगवान कृष्ण के स्नान का जल तुलसी के वृक्ष पर डालें और तुलसी माता के सामने आपको दीपक जला करके प्रार्थना करनी है। दोस्तों, पहले से रखे हुए या नीचे गिरे हुए ग्यारह तुलसी के पत्ते आपको लेने हैं। एकादशी के दिन जो व्यक्ति पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला करके और कच्चा सूत जो सफ़ेद वाला होता है वह सात बार अगर आप लपेट देते हैं तो आपकी मनोकामना अवश्य पूरी हो जाती है। एकादशी के दिन ग्यारह तुलसी के पत्ते ले लें। एकादशी के दिन तुलसी वृक्ष से पत्ते नहीं तोड़े जाते, नीचे गिरे हुए पत्ते ले लें या पहले से रखे हुए पत्ते आपको ले लेने हैं। अब आपको क्या करना है, एक मिट्टी का कलश लेना है, मिट्टी वाला, आपको धातु का नहीं लेना है, मिट्टी का कलश आपको लेना है। छोटा सा कलश ले लें और वह कलश आपको भर लेना है। साथ ही तुलसी के पत्ते भगवान के सामने आपको समर्पित कर देने हैं और भगवान के सामने बैठ करके आपको अपनी इच्छा बोलनी। साथ ही मिट्टी का जो कलश है उसमें आपको जल भरना है और जल भर के भगवान के सामने वह डाल दें और उसी लोटे के जल के अंदर आपको तुलसी के पत्ते डाल देने हैं। अब ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करना है और उसके बाद में यह जल और तुलसी का पत्र उसे पिला दीजिए, जिसकी इच्छा पूरी नहीं हो पा रही, आपकी प्रत्येक इच्छा पूरी हो जाएगी। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ओम नमः शिवाय।